दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इंस्टाग्राम पर आप फुल फोटो अपलोड कैसे कर सकते हो। या दोस्तों जब भी इंस्टाग्राम पर आप किसी पोस्ट को अपलोड करते हो, फोटो अपलोड करते हो, तो या तो आप देखते हो फोटो यहाँ से ऊपर से कट हो रहा है या फिर नीचे से कट हो रहा है, आपका पूरा फोटो यहाँ पर इंस्टाग्राम पर अपलोड नहीं हो पा रहा, आपको भी इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है। तो आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आप जो है अपनी फ़ोटो को फुल फ़ोटो यहाँ पर आप इंस्टाग्राम पर अपलोड कर पाओगे, बिना किसी क्वालिटी को डाउन हुए आप जो है अपनी फुल फ़ोटो इंस्टाग्राम पर आप अपलोड कर पाओगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आज मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आप जो है इंस्टाग्राम पर बड़ी आसानी से हाई क्वालिटी में आप अपनी फुल फोटो अपलोड कर पाओगे। सबसे पहले तरीके में गाइस आपको जो है एक तरीके में आपको जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और दूसरे तरीके में आपको ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले तो गाइस मैं आपको जो है ऐप डाउनलोड करके दिखा लेता हूँ, जहाँ पर गाइस आपको प्ले स्टोर में जा करके इंशॉट एप्लीकेशन आपको सर्च करना है। जैसे आप इंशॉट सर्च करोगे तो प्ले स्टोर में आपको ये वाली एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। आप देख सकते हो video editor and maker InShot, इस वाली ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। इसे डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको अपने मोबाइल में इस ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे आप इस ऐप को ओपन करोगे इसके बाद फ़ोटो पर क्लिक करेंगे। न्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको अपनी फ़ोटो चूज़ करनी है, जिस फोटो को आपको जो है इंस्टाग्राम पर आपको पोस्ट करना है। तो यहाँ पर गाइस मैं अपनी फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो नीचे की ओर फोल्डर में से अगर आप फ़ोटो चूज़ करना चाहते हो तो फोल्डर से यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हो, जिस भी फ़ोटो को आपको इंस्टाग्राम में पोस्ट करना है। तो गाइज़ मैंने यहाँ पर अपनी एक फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको कैनवास ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने दोस्तों यहाँ पर आपको फोर बाई फाइव का आपको रेशियो चूज़ कर लेना है और इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर इस तरीके से आपके जो फोटो का जो बैकग्राउंड है उसी बैकग्राउंड में यहाँ पर आप देखते हो साइड में भी यहाँ पर वही बैकग्राउंड यहाँ पर आ चुका है। अब गाइस यहाँ से अगर आपको जो है जितनी इंस्टाग्राम में आपको फ़ोटो अपलोड करनी है उस अकॉर्डिंग यहाँ पर आप फ्रेम को सेट कर लेना है। तो इस तरीके से फ़ोटो सेट करने के बाद दोस्तों अब जो है यहाँ पर सेव ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऊपर की और फिर से सेव पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ये फोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। अब दोस्तों इंस्टाग्राम में जाकर के आप अपनी इस फोटो को अपलोड कर सकते हो। यहाँ पर जैसे आप इंस्टाग्राम में आओगे इसके बाद दोस्तों सिंपली प्लस ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो आपने फ़ोटो सेव करी है उसे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब दोस्तों यहाँ पर आप देखते हो ये फुल फोटो यहाँ पर शो कर रही है। यहाँ से गाइस नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद इंस्टाग्राम पर आपकी जो है फुल फोटो अब अपलोड हो जाएगी। सो यहाँ पर आप देखते हो हमारी फ़ोटो यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप जो है इस ऐप की मदद से इंस्टाग्राम पर आप बड़ी आसानी से अपनी फुल फोटो अपलोड कर सकते हो। इसके बाद दूसरे वाले तरीके में आप गाइस आपको उसमें ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें गाइस गैलरी में जाना है और उस फोटो को चूज़ करना है जिस फोटो को आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर यहाँ पर मैं इसी वाले फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर इस फोटो को हम रोटेट करेंगे। यहाँ पर आप देखते हो फोटो रोटेट करने के बाद अब यहाँ पर आपको करना क्या है, इस फोटो को आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है।
सो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया है। आपके मोबाइल में जिस भी तरीके से स्क्रीनशॉट आता है उसका स्क्रीनशॉट लेने के बाद अब गाइस आपको इंस्टाग्राम में जाना है। इंस्टाग्राम में आने के बाद यहाँ पर अब उस फोटो को आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर मैंने फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया। अब गाइस आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो फुल फोटो यहाँ पर फुल फ्रेम में शो कर रहा है। अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जितना भी फ्रेम आप सेट करना चाहते हो उस फोटो को यहाँ पर अपलोड करना चाहते हो सेट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब गाइस इस तरीके से आप जो है इंस्टाग्राम पर इस तरीके से भी अपना फ़ोटो अपलोड कर सकते हो। सो यहाँ पर आप देखते हो ये वाले फ़ोटो भी यहाँ पर अपलोड हो चुका है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप इन दोनों तरीकों को यूज़ करके आप जो इंस्टाग्राम पर अपनी हाई क्वालिटी में फुल फ़ोटो अपलोड कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।